हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज की रेसिपी जो है वो है बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी बनने वाली Aloo Ki Bhujiya. ये बहुत ही सिंपल है और सिंपल इंग्रेडिएंट से तैयार होती है। तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक पैन और उसमें मैं डाल दूँगी तीन से चार खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल के। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और उसमें मैं शामिल कर दूँगी दो छोटे साइज़ की प्याज ली थी मैंने, जिनको मैंने चॉप कर लिया है। अब इसको एक मिनट के लिए मैं फ्राई करूँगी जब तक कि ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद तकरीबन एक मिनट के लिए मैंने इसको इस तरह से कुक किया है। अब इसमें मैं शामिल कर दूँगी आलू। यहाँ पे आलू जो है मैंने चार लिए हैं, मीडियम साइज़ के आलू थे जिनको मैंने छोटा छोटा क्यूब्स में कट कर लिया है। ये टोटली आप ऑप्शनल है, आप जिस शेप के भी चाहो आप कट कर सकते हो। तो अब इसको कवर करके एक मिनट के लिए मैं कुक करूँगी। तो यहाँ देख सकते हैं एक मिनट के बाद इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ही जल्दी बनने वाली है। आप इस रेसिपी को लाजमी ट्राई कीजिएगा। अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी एक चाय का चम्मच या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से नमक, एक चाय का चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक चाय का चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, एक चाय का चम्मच धनिया पाउडर, आधा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चाय का चम्मच कलौंजी नाइजेला सीड्स और आधा चाय का चम्मच ज़ीरा। ये डालकर थोड़ा सा मिक्स करेंगे और इसके साथ इसमें मैं शामिल कर दूंगी एक चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, ये भी इसमें चली जाएगी। और अब इस मसाले को जो है आलूओं के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसको मैं एक मिनट के लिए फिर कवर करके छोड़ दूंगी ताकि आलू और मसाला जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो यहाँ एक मिनट के बाद अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
तो ये देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें मैं शामिल कर दूँगी टमाटर। टमाटर जो है मैंने तीन बड़े साइज़ के लिए हैं, जिनके छिलके मैंने ऊपर से उतार लिए हैं। दो दो हिस्सों में आप कर लोगे, एक टमाटर के मैंने दो हिस्से किए हैं और इस तरह से इसको रखते जाएंगे। और अब मैं इसको कवर करके छोड़ दूंगी जब तक जो है आलू भी अच्छे से गल जाएं और टमाटर जो है वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तकरीबन चार से पाँच मिनट लगे हैं और देख सकते हैं टमाटर जो हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इस तरह से मैश करते जाएंगे टमाटरों को और सारे टमाटर इस तरह से मैश करने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने आंच को जो है वो हाई कर दिया है। आपने बिल्कुल हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक इसको कुक करना है। और इस तरह से देख सकते हैं Aloo Ki Bhujiya जो है वो हमारी तकरीबन तैयार है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि आलू जो हैं वो हमारे अच्छे से गल चुके हैं। ये देख सकते हैं, आप इस तरह से चेक कर सकते हो। इस स्टेज पे आप नमक भी चेक कर सकते हो, अगर आपको कम लगे तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, रेसिपी ज़रा सी भी हेल्पफुल लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो यहाँ अब स्टेज पे मैं शामिल कर दूंगी दो खाने के चम्मच लीमू का रस, दो हरी मिर्चें जिसको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है, और धनिया तकरीबन दो से तीन खाने के चम्मच, और ये डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसको मैं कवर करके छोड़ दूंगी तकरीबन दो मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पे। दो मिनट हो चुके हैं तो तैयार है हमारी Aloo Ki Bhujiya। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही Easy और सिंपल तरीके से मैंने तैयार की है। जो इंग्रेडिएंट हैं वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल हैं, आप इजीली इसको घर पे बना सकते हो। तो अब इसको मैं निकाल लूँगी और इसकी मैं दिखाती हूँ आपको फाइनल लुक। तो यहाँ देख सकते हैं Aloo Ki Bhujiya को आप गार्निश करोगे धनिए के साथ और बहुत ही ज़्यादा tasty बनेगी ये रेसिपी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। तो अब नेक्स्ट video में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।